आज में आपके लिए इस वीडियो में राम लच्मन भगवान की कहानी लेकर आई हूँ दोस्तो एक समय की बात है एक गाव में एक जाट और जाटनी रहते थे दोनों बहुती गरीब थे लेकिन जाटनी तोड़ी चतू थी उसने एक दिन चार होठिया बनाई और जाट से कहा जाओ नदी के किनारे ये चार होठिया रख देना वहां राम लच्मन ची आते हैं है ना ओर रास्ते में जाते समय ये पंक्तिया दोराना राम बड़े लच्मन छोटे वो बैठे अंबे की डाली वो बैठे चंपे की डाली मिस्री का दसरत बनावे माकन मिस्री भोग लगावे आप ऐसा बोलोगे तो राम लच्मन भगवान हमारी मदद जरूर करेंगे अब जाट चार होठिया लेकर गश्ते बर उन पंक्तियों को याद करते गया लेकिन जैसे ही नदी की किनारे गया वो पंक्तियां भूल गया और बोला लच्मन बड़े राम छोटे वो ब पेठे चंपे की डाली मिट्टी का दसरत बनावे माखन मिश्री भोग लगावे दे परिकर्मा धर को आवे यह पंक्तिया सुनकर राम भवान लच्मन जी से बोले कि लच्मन इसने तुमें बड़ा बताया है इसलिए तुम ही इसे कुछ दे दो तब लच्मन को बहुत ज़ अब घड़ जाता है घर जाकर जातनी पूशती है कि कुछ मिला क्या तब उसने कहा मिलो था था मोर असर पी मिलीती ही लेकिन उसे चोर लूट कर ले गए तब जातनी कहने लगी कोई बात नहीं कल फिर जाना कल में फिर तुमें चारोटिया बना कर दूंगी दूसरे दिन वह जात भिर गया और प्रास्ते बट पंक्तियां याद करता गया लेकिन जेसी ही वहां गया फिर वह है वो ही बात बोने लगा कि लच्मन बड़े राम छोटे वो बेढ़े अम्बे की डाली वो बेढ़े चंपे की डाली मिटी का दसरत बनावे माखन मिश्री भोग लगावे देव परिकर्मा घ अब यह पंक्तिया सुनी फिर लच्मन जी को गुश्चा आया कि यह आदमी तो पागल हो गया है कहीं राम से भी बड़ा इस दुनिया में कोई है क्या तब राम कहते हैं कि नहीं लच्मन इसने आज भी तुमें ही बड़ा बताया है आज भी तुम ही से कुछ दे दू तब लच्मन को बहुत किस्ता आ जाता है लेकिन राम बया की कहने पर वहां उसे सोने की इते दे देता है अब जाट सोने की मिला था कि मिला था सोने की एते मिली थी लेकिन रास्ते में चोल तूट कर ले गए तब जाटनी ने कहा तुमने ऐसा क्या बोला तब उसने कहा कि मैंने लच्मन बड़े, राम छोटे वो बेठे अंबे की डाली, वो बेठे चंबे की डाल मिटी का दसरत बनावे, माखन मिस्री भोग लगावे, दे परिकर्मा धर को आवे तब जाटनी मुस्कुराए और बोली मेरे भोले चाट आपको तो ये भी नहीं पता कि राम से बड़ा दुनिया में कोई नहीं है आपने लच्मन जी को बड़ा बता दिया, हमेशा राम ही सबसे बड़े होते हैं अब मैं तुमें कल फिर चार रोटियां बना कर दूँगे और तुम इस बार सही सही पक्तियां बोलना अब चाटनी दूसरे दिन जाट को घिर चार रोटी बना के देती हैं और उसे अच्छी धरय याद करवा की भेशती हैं और इस बार चाट सही सही किनननी के किनारे जागर बोलता है कि राम बड़े लच्मन छोटी वो बेटी अम्बेगी डाली वो बेटे जम्बेगी डाली मिटी का दसरत बनावे माखन मिश्री भोग लगावे देपरिकर्मा घर को आवे इस बार लच्मन ने बोला कि इसकी भूती सही हो गई है राम भाया आज इसने तु आपको बड़ा बता है आज ही आप इसे कुछ दे दो तब राम जी कहते हैं कि मेरे पास क्या है ये जोहर की मिटी है मिटी की डली है राम जी अपने हाथ में से वो जोहर की मिटी की डली लेकर उस जाट को दे देते है अब जाट उस मिटी को डली को लेकर राष्टे बड़ बढ़ाता हुए पागल गुरिया उसको लखन्नी है रोज मुझे मैं लस्मन जी को बड़ा बताता था रोज मुझे कभी कभी सोने की इटे मिलती थी अज राग को बड़ा बताया है तो देख मुझे मिट्टी मिली है अब राश्ते में जचोर आये लेकिन उन्होंने मिटी देखी तो वे बिना कुछ बोले ही चले गए अब वह घर गया तो जाटनी ने कहा आज कुछ मिला तब जाटने कहा तेरी पागल मुद्धी के करण देख मिटी की डली मिली है रोज तो सोना चांदी मिलता था इससे में चूला लीप सकती हूं घर का आगर नीप सकती हूं तुलसा माताजी के पास दोनों जलिक उस मिटी को तुलसा माताजी के पास में रख कर सो जाते हैं सुबह उठकर देखते हैं तो वहां सीरे मोती जगमगा रहे होते हैं तब जाकर जाट को समझने आता है कि राम से बड़ा दुनिया में कोई नहीं है राम भगवान ने मिट्टी को हाथ लगाया तो वो भी हीरे मोती बन गई तो दोस्तो ऐसे हैं हमारे राम भगवान जिनसे बड़ा दुनिया में कोई नहीं है तो दोस्तो बोलो राम लचमन भगवान की जे हो तो दोस्तो ये थी राम और लचमन की कहानी जो मकर सकरांती पर सुनी जाती है आप इसे सालबर सुन सकते हैं, छे मेहने सुन सकते हैं, सवा मेहने या 15 दिरिया साधिन आप राम रचमन जी की कहानी सुन सकते हैं और उसका पर एक साट डेर साल के बाद आप उध्यापन कर सकते हैं तो मैं आपको बताऊंगी अगले वाले वीडियो में कि आपको राम रचमन जी का उध्यापन कैसी करना है तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बोक्स में बताईए साथ ही अपने दोस्तों रिस्तेदारों को इसे ज़्यादा से ज़्यादा सेर करी और मेरे चेनल धक्ती ट्रेंडिंग को सब्सक्राइब करना मैं ही भूलिए आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत भूर धन्यवाद